NAMASKAR, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कच्ची हल्दी की हलवा। और ये हलवा बहुत ही पौष्टिक है। अगर आपको कितनी भी सर्दी खांसी जुकाम क्यों ना हो, अगर आप इसे एक बार भी खा लेंगे तो आपकी सारी सर्दी जुकाम ख़त्म हो जाएंगी। और यह बिहार स्टेट की फेमस हलवा है। और इस हलवा की खासियत यह है कि यह सरसों के तेल में बनाया जाता है। और मैं आपको ये बताना बताऊंगी बिहारी लैंग्वेज में भी, तो I make sure आपको रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी और वीडियो भी। तो देर किस बात की है, चलिए शुरू करते हैं। बट उससे पहले मैं खुशबू कनौजिया और मैं अपने चैनल GharKaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूँ। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और मेरे चैनल को SABSCRIBE जरूर करें। एकरा लगी सबसे पहले हम यहाँ पे लेवे हल्दी और आदि। तो हल्दी यहाँ पर हम इस हल्दी के छील लेबै और एकरा हम कद्दूकस कर लेबै या फिर हम मिक्सर जार में पीस लेबै। और साथ में ही हम यहाँ पे लेबै आदि, और आदि के भी हम यहाँ पर छील लेबै और एकरा हम पीस लेबै। और एकर क्वांटिटी हम लेबै, अगर हम 250 ग्राम हल्दी ले लिए है तो यहाँ पर हम लेम 100 ग्राम आदि। और जितना इंग्रेडिएंट्स का ज़रूरत होते हैं हम सब आगे बताते रहबै रेसिपी बनाते बनाते। तो यहाँ पर हम एक कढ़ाई लेबै और कढ़ाई में ऑयल ऐड करबै। ऑयल जब गर्म हो जतै तब हम एकरा में ऐड कर देबै पीसल हल्दी और एकरा बहुत देर तक भुनबै। एकरा जब तक भुनबै जब तक ये तेल ना छोड़ लेतै। तो चलिए एकरा भून ले। हम यहाँ पर टाइम टू टाइम ऑयलवा ऐड करते रहबै। तो थोड़ा थोड़ा तेल करके हम एरा में ऐड करे ही और एरा भुनै ही और एरा भुनते ही रहबै जब तक ये तेल ना छोड़े। तो कुछ मिनट बाद फिर हम एरा में ऐड कर देबै पीसल हल्दी आदिया और ओकरो भी हम भुनबै। एरा भी हम तेल छोड़े तक भून लेबै। फिर हम एरा में ऐड करबै पीसल कद्दूकस या पीसल नारियल और छुआरा के पेस्ट और ओकरो भी हम 10 मिनट के लिए भूनते रहबै या फिर जब तक तेलवा ना छोड़ ले तब तक हम एरा भूनते रहबै। तो एरा भूनते भूनते हमरा आधा घंटा हो चुकले है। और एरा भूनते भूनते अगर जब ये इकट्ठा जमा होवे लगे तो समझ ली कि अच्छा से ये भून गेल। तो देखी ये इकट्ठा भी जमा हो गेल और हम थोड़ा जूम करके दिखावइयो कि यह जब तेल छोड़ देलकै तो ये अच्छी तरह से भून गेलै। तो देखी जूम करके, तो देखी इस साइड साइड में तेलवा छोड़ले है तो ये अच्छी तरह से भून गेले है। अब हम एरा में ऐड करबै गुड़। है ना ये बहुत ही पौष्टिक हलवा।
तो एरा में गुड़ ऐड कर लेबै। तो गुड़ हम यहाँ पर 300 ग्राम के लगभग ले लिया। और एरा पिघले तक हम कुक करबै। थोड़ा धीमी आंच में धीरे धीरे पिघला ले ही। देखिए अब एकर कलर भी चेंज हो गए। अब हम एरा में थोड़ा सा जायका लावे लगी हल्का सा घी ऐड करबै। ये ऑप्शनल है, अगर तोरा ज़रूरत पड़े तो डालिए अथवा मत डालो। और फिर हम एकरा में डाल देबै घी और साथ में ही ऐड कर देबै हम थोड़ा सा किशमिश। अब एरा घटोरे के है, यहाँ पे मेहनत खूब लगतो। अच्छा चीज़ खावे खातिर मेहनत तो करे पड़तै। तो एरा खूब घटोरिया खूब घटोरिया, एरा जब तक घटोरिया जब तक कि ये सब हलवा अपन तरफ एक जगह इकट्ठा ना हो जाए तब तक एरा घटोरते रहिए। तो देखा ये एक जगह इकट्ठा हो गए, अब ये रेडी हो गए। और एक कलर भी एकदम सेम ऐसा हल्का काला टाइप से। देखे में हो सके अच्छा ना लगत, लेकिन है खाए में बहुत ही पौष्टिक। अब हम एकरा एक बॉयल में निकाल लेब। एक हम अपना लगी और एक तोहर लगी। तो हम यहाँ पर दो बॉयल में एकरा निकाल लेब। और एरा गार्निशिंग करब बादाम के साथ। सुपर, बहुत ही सुंदर लगत बानी देखे में। तो एकरा टेस्ट करत तो जरूर बनत है। सच्चे में ही बहुत ही टेस्टी बा। एरा में मेहनत थोड़ा ज़्यादा लगले, लेकिन खाए में बहुत ही उतने ही अच्छा। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे एक लाइक और इसे ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए अपने फ्रेंड्स में, फैमिली में और रिलेटिव में। और फर्स्ट बार आप मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरे चैनल को SABSCRIBE किए बिना मत जाइए। तो फिर मिलते हैं एक आसान सी रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and NAMASKAR.